क्या है?
के जी बिसेन जी भारतीय जनता पार्टी के हमारे पोस्टल बैलेट के एजेंट हैं।
शरद बिसेन जी के बारे में।
शरद बिसेन जी अधिकारी होंगे, तो पवार समाज के अधिकारी हैं, बहुत से अधिकारी हैं समाज यहाँ पर तो। Balaghat में तो यानी जो हर समाज के हैं, लोधी समाज के, ऐसा एक सामाजिक गणित ऐसा लगा कर अगर कोई ऐसा आरोप लगा रहा है तो मुझे ऐसा लगता है नहीं होना चाहिए।
Balaghat विधानसभा क्षेत्र क्रमांक 111 में Balaghat तहसील कार्यालय के कक्ष क्रमांक 8 में बनाए गए पोस्टल बैलेट के अस्थायी स्ट्रांग रूम में कांग्रेस के डाक मत पत्र की गिनती के आरोपों के बीच भाजपा अध्यक्ष का बयान सामने आया है, जिसमें भाजपा अध्यक्ष ने इसे कांग्रेस का भ्रामक प्रचार बताते हुए कहा कि निर्वाचन आयोग के निर्देशानुसार समय से पूर्व स्ट्रांग रूम के खोले जाने पर आयोग ने ईमानदारी पूर्वक जिम्मेदारों को निलंबित किया है। उन्होंने कहा कि जिस केजी बिसेन को लेकर सवाल खड़े हो रहे हैं, वह केजी बिसेन डाक मतपत्र में भाजपा के एजेंट के रूप में वहां मौजूद थे और जहां तक वायरल वीडियो को देखने और स्टैंडिंग कमेटी में मिले निर्देशानुसार डाकमत के विधानसभावार बंडल बनाकर उन्हें थैले में रखा जा रहा था, जबकि कांग्रेस कह रही कि गिनती की जा रही थी, ऐसा कुछ भी स्पष्ट नहीं हो रहा है। उन्होंने कहा कि यहाँ प्रत्याशी का विषय नहीं है, चुनाव में जीत हार तो होती ही है, आगामी 3 दिसंबर को जनमत का पता चल जाएगा। उन्होंने कांग्रेस प्रत्याशी AnubhaMunjare द्वारा 2013 में दुर्भावना पूर्वक चुनाव जीतने के लगाए जा रहे आरोप को काउंटर करते हुए कहा कि यदि AnubhaMunjare जी के साथ मतगणना में कुछ गलत हुआ था तो वह कोर्ट में मामले को लेकर जाती, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया और वर्तमान समय में उस चुनाव को लेकर भ्रामक प्रचार कर रही है, जिसका कोई आधार नहीं है। डाक मतपत्र स्ट्रांग रूम में नोडल अधिकारी शरद बिसेन की ड्यूटी लगाए जाने पर खड़े हो रहे सवाल पर भाजपा अध्यक्ष सत्यनारायण अग्रवाल का कहना है कि जिले में हर समाज के अधिकारी और कर्मचारी है, चुनाव में अधिकारियों की ड्यूटी आयोग के निर्देशानुसार होती है। उन्होंने कलेक्टर को पार्टी एजेंट कहे जाने पर भी आपत्ति लेते हुए कहा कि प्रशासनिक अधिकारी किसी के एजेंट नहीं होते हैं, वह केवल अपने मापदंड के आधार पर कार्य करते हैं, इसलिए किसी प्रशासनिक अधिकारी को किसी पार्टी का एजेंट बताया जाना उस प्रशासनिक सेवा का अपमान है।
देखिए, जहाँ तक मेरी जानकारी में है, उस दिन जो पोस्टल बैलेट जो रखे गए हैं वो तहसील कार्यालय के पास कहीं रखे गए। स्टैंडिंग कमेटी की बैठक हुई थी, वहाँ पर भी बताया गया था कि पोस्टल बैलेट अलग से तहसील ऑफिस कार्यालय के पास में एक स्ट्रांग रूम बनाया गया, वहाँ रखे गए। और वहाँ पर जहाँ तक जानकारी आ रही है कि वह हमारा भी एजेंट बैठा था, भारतीय जनता पार्टी का एजेंट भी था और कांग्रेस के एजेंट भी बैठे हुए थे। जब उन्होंने पोस्टल बैलेट को जमाने की प्रक्रिया कुछ करी कि विधानसभा वार अलग छाट के उसका थैले में रखा जा रहा था, इतनी जानकारी है ये, और वही किया जा रहा था। अनंतर ऐसा कुछ नहीं कि गिनती विनती की जा रही थी जो कांग्रेस के लोग बता रहे हैं, ऐसा मुझे मुझे जानकारी ऐसी नहीं कि वहाँ कोई ऐसी गिनती विनती की जा रही थी। पोस्टल बैलेट को अलग से छाट के किया जा रहा। हाँ, एक बात ये जरूर आई है कि कुछ एक आध घंटा पहले उन्होंने फ़ोन पर सूचना देकर करा था, फ़ोन पर सूचना दी थी और काम किया था, तो उसके ऊपर आधार पर जो भी चुनाव आयोग ने सही उनका निशा दिशा निर्देश थे उस पर अगर नहीं किया था, उसके आधार पर मुझे ऐसा लग रहा है कि उनके ऊपर कार्रवाई की गई है।
इसमें gourishankarbisen जी को जो सवाल खड़े हो रहे हैं उस पर।
नहीं, इसमें प्रत्याशी का कोई विषय नहीं है, सरकारी काम है। तो चुनाव आयोग अपनी पूरी ईमानदारी से काम कर रहा है, मुझे ऐसा लगता है। हम चुनाव एक ऐसा प्रक्रिया है कि जीत हार तो लगी रहती है, और जो भी होना है वो तीन तारीख को पब्लिक ने या जनता ने जो भी जनमत दिया होगा उस आधार पर तीन तारीख को मालूम पड़ जाएगा। और पूरा तीन तीन बार चार चार बार कमेटियों की बैठक हो रही है, स्ट्रांग रूम के आ, हमको दिखाया जा रहा, मैं भी एक बार जाके आया हूँ, हमारे कार्यकर्ता भी जा रहे हैं। तो कहीं ऐसा मुझे ऐसा कुछ समझ में नहीं आता कि कहीं ऐसा जो दुर्भावनापूर्ण ये जो आरोप लगाए जा रहे हैं। 2013 का विषय रखा जा रहा है, मैं देख रहा हूँ, सुन रहा हूँ पेपरों में कि 2013 में भी ऐसा हुआ, माननीय AnubhaMunjare जी कह रही हैं कि 2013 में मैं जीती थी, इसी तरह गलत वो करके किया गया। मैं मानना चाह बोलना चाहता हूँ जवाबदारी से कि अगर 2013 में उन्हें ऐसा लगता है कि गलत हुआ था तो उन्हें कोर्ट जाना था, कोर्ट के दरवाजे खुले, कोर्ट जाते दूध का दूध पानी का पानी हो जाता। ये आरोप प्रत्यारोप देने से आम जनता बेचारी जो आ, सीधी साधी जनता है उसको भ्रामक प्रचार करके ऐसा अनर्गल लोगों में भ्रामक वो करना मेरे हिसाब से अच्छा नहीं है।
ये केजी बिसेन और शरद बिसेन जी की कुछ वहाँ पर केजी बिसेन जी क्या है?
के जी बिसेन जी भारतीय जनता पार्टी के हमारे पोस्टल बैलेट के एजेंट हैं।
और शरद बिसेन जी के बारे में?
शरद बिसेन जी अधिकारी होंगे, तो पवार समाज के अधिकारी हैं, बहुत से अधिकारी हैं समाज यहाँ पर तो Balaghat में तो यानी जो हर समाज के हैं, लोधी समाज के, ऐसा एक सामाजिक गणित ऐसा लगा कर अगर कोई ऐसा आरोप लगा रहा है तो मुझे ऐसा लगता है नहीं होना चाहिए।
भैया पॉलिटेक्निक कॉलेज की बार बार लाइट बंद हो रही है, सीसीटीवी कैमरे बंद हो रहे हैं, कांग्रेस आरोप लगा रही है, वीडियो भी उनने जारी कर दिया सीसीटीवी बंद का। कलेक्टर साहब जबकि बोले थे एक पल के लिए भी लाइट नहीं जाएगी, क्या कहना चाहिए?
उसका प्रशासन जवाब दे रहा है पूरा, जो भी चीज़ें हैं, कहीं कुछ प्रॉब्लम आ रही, कुछ भी आ रही है, प्रशासन जवाब दे रहा है। कहीं मैंने पढ़ा था पेपर में कि एक जगह कहीं शॉर्ट सर्किट के कारण कहीं एक आध मिनट की दस पाँच मिनट की लाइट गोल हुई तो वापसी सुधार दी गई, ऐसा कुछ है नहीं।
एक आरोप ये भी लग रहा है कि कलेक्टर साहब भाजपा के एजेंट के टाइप रूप में काम कर रहे हैं, क्या कहना?
देखो, प्रशासनिक अधिकारी किसी का कोई एजेंट नहीं होता, जिसकी सरकार रही या उसमें समय उसको बोल देंगे उनकी सरकार, फिर कांग्रेस की सरकार आएगी तो कांग्रेस के एजेंट हो जाएंगे क्या? प्रशासनिक अधिकारी प्रशासनिक अधिकारी होता है, वो उनके जो आ, काम करने के जो मापदंड होते हैं उसी आधार पर मापदंड पर काम करते हैं। ऐसा गलत मुझे ऐसा लगता है, ऐसा किसी अधिकारी पर नहीं लगाना चाहिए।
आप देख रहे हैं balaghatkhabr।